दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे channel S S digital India में। आज मैं आपको बताऊंगा एक्सेल के अंदर आप कमांड बटन के through odd and even number की जो सीरीज़ होती है वो कैसे आप प्रिंट आउट इसमें कर सकते हैं या उसको किस तरह से आप अपने एक्टिव सीट के अंदर डिस्प्ले कर सकते हैं ओड एंड Even Numbers को। तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे मैंने ये मेरी एक सीट है, इसमें मैंने दो बटन क्रिएट किए हैं। इसमें मैंने एक बटन का जो नाम दिया है शो Even Numbers. जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो अभी आप देखेंगे यहाँ पे इवन नंबर की जो एक सीरीज़ है वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाती है। और अगर मैं यहाँ पे करता हूँ जैसे शो Odd Numbers, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इवन नंबर क्लियर हो जाते हैं और ओड नंबर यहाँ पे डिस्प्ले हो रहे हैं। तो इस तरह का जो ये है छोटा सा मैंने एक डेमो तैयार किया है। अब ये डेमो मैंने कैसे तैयार किया है इसी चीज़ को मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। तो अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो मैंने सीट बना रखी है इसे मैं कर देता हूँ क्लोज़। जैसे मैंने यहाँ से इसे किया क्लोज़ और इसे मैं अभी सेव नहीं करता। अब मैं क्या करता हूँ, दोबारा जैसे मैंने अपना जो है एक्सेल स्टार्ट किया और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है डेवलपर। अब अगर आपके इसमें एक्सेल के अंदर डेवलपर टूल जो कमांड है अगर डिस्प्ले नहीं होती है तो आप फाइल मेनू पे क्लिक करेंगे और आपको ऑप्शन पे सेलेक्ट करना है और यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे कस्टमाइज रिबन और यहाँ से आप देखेंगे कि ये जो डेवलपर है इस पे आपको चेक करना है। जैसे आप चेक करके ओके करेंगे तो ये डेवलपर की पूरी कमांड जो है आपके एक्सेल पे डिस्प्ले हो जाएगी। तो यहाँ से आपको क्या करना है, जब आप डेवलपर टूल पे क्लिक करेंगे और क्लिक करके आपको सेलेक्ट करना है इंसर्ट, और इंसर्ट में आपको जो है फॉर्म कंट्रोल है, यहाँ से आपको लेना है एक बटन और बटन को लेके आपको यहाँ पे जिस भी साइज़ का आपको बटन क्रिएट करना है उसी साइज़ से आप अपने कर्सर पॉइंटर को ड्रैग करेंगे। तो जैसे ही आप बटन को ड्रैग करेंगे तो यहाँ पे एक मैक्रो का असाइन मैक्रो का डायलॉग बॉक्स अपीयर हो जाता है। अब यहाँ आपको करना है न्यू। तो जैसे ही आप न्यू पे क्लिक करते हैं तो आप जो है विजुअल बेसिक एप्लीकेशन ओपन हो जाता है और यहाँ पे आपको कुछ कोडिंग करनी होती है। अब कुछ कोडिंग के अंदर क्या है, ये इस बटन के लिए होती है कि आप जब इस बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको क्या-क्या इसमें कमांड्स देने हैं। तो अब यहाँ पर मैं इसके लिए जो है कमांड फिक्स कर रहा हूँ। तो इसके लिए मैं सबसे पहले एक वेरिएबल डिफाइन कर देता हूँ। तो वेरिएबल डिफाइन करने के लिए आपको यहाँ टाइप करना है डिम। अब वेरिएबल आप A B C X Y Z किसी भी नाम से आप अपना वेरिएबल डिफाइन कर सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ पे एक वेरिएबल ले रहा हूँ ए। मैंने एक वेरिएबल का नेम लिया ए और इसको करता हूँ ए एज इंटीजर, स्पेस मैंने दिया और एज में जब यहाँ इंटीजर I N T जैसे ही करेंगे तो आप टेब की प्रेस कर देंगे। तो अभी आप देखेंगे मैंने एक वेरिएबल डिफाइन किया है ए नाम का, जो कि मेरा इंटीजर है। ये एक डाटा टाइप होता है जो कि न्यूमेरिक वैल्यू के लिए यूज़ किया जाता है। तो अभी आप देखेंगे मैंने एक वेरिएबल लिया है ए और इसी तरह से मैं एक सेकंड वेरिएबल और लेता हूँ यहाँ पे डिम बी एज इंटीजर। तो मैंने अभी यहाँ पे ए और बी दो वेरिएबल लिए हैं और दोनों ही वेरिएबल मेरे इंटीजर हैं। अब यहाँ पे मैं कर देता हूँ b equal zero, b की वैल्यू मैंने यहाँ पे ज़ीरो असाइन कर दी और a, अब जो मेरा a है इसके लिए मैं यहाँ पे अब फॉर लूप का यूज़ करूँगा। अब यहाँ पे मैं करता हूँ फॉर a equal one और टू। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि a जो मैं ले रहा हूँ ये मेरा फॉर लूप है, इसके अंदर a के अंदर मैंने वन और वन से लेके ट्वेंटी, या इसको मैं कर देता हूँ थर्टी, मैंने किया ट्वेंटी। तो यहाँ पे क्या होगा, अभी मैंने जैसे लिया ए वन टू ट्वेंटी, यानी फॉर लूप क्या करेगा मेरा ए ट्वेंटी टाइम तक, जब ये ए कंटिन्यू चलता रहेगा ट्वेंटी टाइम तक, और इसके बाद अब जैसे आपको वैल्यू इसमें प्रिंट करवानी है तो यहाँ पे आप यूज़ करेंगे सेल, सेल्स जैसे आपने टाइप किया और यहाँ पे आपको ब्रैकेट स्टार्ट और रो, अब यहाँ से आता है रो इंडेक्स, तो रो इंडेक्स के अंदर आपको वो रो सेलेक्ट करनी है। जैसे आप देखेंगे कि जैसे ए मेरा जो है आप एक्सेल के अंदर देखते हैं तो ये रो जो होती है वन टू थ्री जो नंबर आ रहे हैं ये नंबर ऑफ रोज़ होते हैं, और जो ए बी सी है वो कॉलम है। तो अभी आप देखेंगे कि जो सीरीज़ मुझे प्रिंट करवानी है वो रो में प्रिंट करवानी है, तो यहाँ से मैं सेलेक्ट करूँगा ए, यानी जो मेरी रो है इंडेक्स मैंने किया ए और फिर कोमा करता हूँ। अब यहाँ से आपको कॉलम, अब देखेंगे कॉलम नंबर कौन सा लेना है आपको। अगर आप स्टार्टिंग से लेना चाहते हैं, जैसे ए आपका कॉलम नंबर वन हो गया, बी टू हो गया और सी थ्री है। अब मैं यहाँ से कर देता हूँ थ्री, तो मैंने कॉलम इंडेक्स ले लिया यहाँ पे थ्री नंबर, और इसके बाद मैं इसे कर देता हूँ क्लोज, ब्रैकेट को मैंने क्लोज किया और यहाँ पे मैं कर देता हूँ dot value A V A L U E value equal, अब मैं यहाँ कर देता हूँ बी और इसके बाद मैं करता हूँ एंटर। और इसके बाद में जो है अभी आप देखेंगे मैंने किया सेल, सेल के अंदर मैंने ए जो कि मेरा वन है और रो इंडेक्स, और सेकंड नंबर पे मेरा जो कॉलम इंडेक्स है वो थ्री नंबर, और इसकी मैंने वैल्यू डिफाइन कर दी बी जो कि अभी मेरी जीरो है। और इसके बाद मैं अब यहाँ पे जो फॉर लूप है इसको कंटिन्यू करने के लिए यूज़ किया जाता है नेक्स्ट, और नेक्स्ट में मैं कर देता हूँ यहाँ पे ए। तो अभी आप देखेंगे कि मैंने यहाँ पे क्या किया, दो वेरिएबल लिए थे ए एंड बी, बी की वैल्यू मैंने ज़ीरो की है और ए मैंने जो है वन असाइन करके इसको टू ट्वेंटी यानी ए को मैंने ट्वेंटी टाइम तक लूप के अंदर वेरिएबल को यूज़ किया है। अब जैसे ही मैं इसको रन करता हूँ तो रन करने के लिए जब आप या तो एक्सेल पे इस पे लोगो पे क्लिक करेंगे या यहाँ पे रन का एक यहाँ पे देखिए ग्रीन बटन है, जब इस पे क्लिक करेंगे आप तो देखिए अभी सभी पे zero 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 value print हो रही है। क्यों कि आप देखेंगे यहाँ पे मैंने जो बी की जो वैल्यू असाइन की है अभी यहाँ पे मैंने जीरो असाइन की है। अब यदि मैं यहाँ पे बी की वैल्यू को चेंज कर देता हूँ तो बी की वैल्यू को चेंज करना है मुझे लूप के अंदर, तो मैं नेक्स्ट से पहले यहाँ पर मैं कर देता हूँ b equal b plus two.
और मैंने जैसे मैं यहाँ पे करता हूँ एंटर, और अब अगर मैं यहाँ पे रन करता हूँ, अब जैसे ही देखिए मैं इसको रन करता हूँ तो रन करने के दो तरीके हैं, या तो आप यहाँ पे एक्सेल के लोगो पे क्लिक करेंगे और यहाँ बाहर क्लिक करके जब आप बटन पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए, तो यहाँ पे ये सीरीज पूरी प्रिंट हो गई है। और वापस मैं चलता हूँ अपने विजुअल बेसिक एडिटर में, और अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे क्या हुआ। बी के अंदर मैंने जो जीरो वैल्यू ली है और इसके बाद मैंने यहाँ पे फॉर लूप का यूज़ किया है a equal one to twenty. तो a मेरा क्या करेगा, ट्वेंटी टाइम तक कंटिन्यू ये जो लूप है इसके अंदर ये कंटिन्यू चलता रहेगा। और ये मेरी सेल जो मैंने कमांड सेलेक्ट की है यहाँ पे सेल ए, सेल ए मेरा क्या है अभी वन है, तो ये मेरी रो नंबर वन है और इसके अंदर थ्री नंबर मेरा कॉलम है, तो थ्री नंबर मैंने पहले बता दिया। ए नंबर वन होता है, B second, C third number. तो यहाँ से आप देखेंगे सी जो है थर्ड नंबर का कॉलम है और इसी में ये कंटिन्यू सीरीज प्रिंट हो रही है। तो यहाँ मेरा कॉलम नंबर सेम है लेकिन हर बार मेरी रो चेंज हो रही है और उसमें वैल्यू असाइन हो रही है बी की। तो इसमें आप देखेंगे कि अभी जो है सीरीज़ प्रिंट हो गई है और ये जो सीरीज़ है ये है ओड नंबर। तो अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मुझे ओड नंबर भी टाइप करना है। तो ओड नंबर टाइप करने के लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सेल आपको कमांड सेलेक्ट करनी है यहाँ पे C E double L S, और यहाँ अब आपको वो जो है रो इंडेक्स, यानी इसमें आप देखेंगे कि रो यानी आपकी जो रो है एक नंबर, आपको फर्स्ट नंबर की रो है, क्योंकि आपको जो है ओड नंबर या इवन नंबर की जो हेडिंग आपको देनी है वो टॉप में देनी है। तो अभी यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है रो वन और कॉलम देखेंगे आप ये थ्री नंबर का यहाँ पे लेनी है थ्री नंबर, और इसमें आपको फिर लगाना है dot value, V A L U E value equal, और फिर आपको यहाँ पे करना है इन्वर्टेड कोमा के अंदर इवन नंबर, Even Numbers, और जैसे ही आप करेंगे एंटर। और अभी मैं जब इसको रन करता हूँ, जैसे आप देखेंगे मैंने यहाँ पे रन किया तो आप देखेंगे कि सबसे टॉप में यहाँ पे आप देखेंगे इवन नंबर यहाँ पे प्रिंट हो गया है। और वापस मैं चलता हूँ कोड एडिटर पे, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, आपका जो जीरो है, जीरो भी ओड नंबर होता है, तो यहाँ पे जीरो हट गया और जीरो को इसने क्या किया कि जो ए की वैल्यू वन थी तो वहाँ पे जीरो प्रिंट हो रहा था, तो इस जगह पे ओड नंबर हो गया। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, ए की वैल्यू को मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ। यहाँ पे ए को वन है तो इसे मैं कर देता हूँ टू से। तो इससे क्या होगा, इसको जब मैं रन करता हूँ तो आप देखेंगे इवन नंबर के नीचे जीरो प्रिंट हो जाएगा। जैसे मैंने इसको किया रन, तो ये देखिए, तो इवन नंबर के नीचे मेरा जीरो भी प्रिंट हो गया है। अब आपको क्या करना है, जो इवन नंबर है इसको थोड़ा सा आपको बोल्ड करना है। तो इसके लिए भी आपको कमांड सेलेक्ट करेंगे आप C E double L S, और यहाँ से उसकी रेंज जो आपने ऊपर जो डिफाइन की है वही सेलेक्ट करनी है, वन कॉमा थ्री। वन मेरी रो है, थ्री मेरा कॉलम इंडेक्स है, सॉरी टू, यहाँ पे मैंने किया थ्री। और अब आपको यहाँ पे इसकी फॉन्ट स्टाइल के लिए डॉट फॉन्ट, और अब आपको करना है डॉट बोल्ड, और यहाँ करना है इक्वल ट्रू, और फिर आपको करना है एंटर। अब जैसे ही मैं इसे रन करता हूँ, जैसे देखिए अभी यहाँ पे इवन नंबर जो है मेरा बोल्ड नहीं है, बट जैसे ही मैं इसे रन करता हूँ तो आप देखेंगे कि ये मेरा जो इवन नंबर है वो बोल्ड हो गया है। तो अभी तो आप देखेंगे कि ये मैंने यहाँ पे भी जो है जितने भी इवन नंबर हैं वो जो सीरीज़ मैंने यहाँ पे दी है, यहाँ पे ट्वेंटी टाइम तक मेरा लूप चल रहा है। और अगर आपको यहाँ से जैसे देखेंगे कि ये ट्वेंटी टाइम कंटिन्यू यानी ट्वेंटी देखेंगे आप नंबर ऑफ जो इनको काउंट करेंगे आप, तो अभी आप देखेंगे ये नाइनटीन हो रहे हैं, बट मेरा जो लूप चल रहा है वो ट्वेंटी टाइम चल रहा है। तो उसी अकॉर्डिंग ये सीरीज़ यहाँ पे प्रिंट हो रही है। तो अगर आप जैसे यहाँ पे वैल्यू चेंज कर देते हैं ट्वेंटी की जगह अगर आपने जैसे लूप टेन टाइम तक कर देते हैं, अब जैसे यहाँ पे मैंने किया टेन टाइम तक, और जब मैं इसे यहाँ पे करता हूँ रन, तो अभी क्या होता है यहाँ पे जो इसमें क्या हुआ कि लूप मेरा टेन टाइम तक चला है, बट इससे पहले जो मेरा लूप है वो ट्वेंटी टाइम चल चुका था, तो वो डाटा वो कंटेंट इसके क्लियर नहीं हुए हैं, तो इस वजह से वो यहाँ पे कंटेंट डिस्प्ले हो रहा है। तो अगर यहीं पर अगर मैं जैसे इनका वैल्यू चेंज कर देता हूँ, अब जैसे देखिए सेल का अगर मैं एड्रेस यहाँ पे कर देता हूँ फोर और यहाँ पर भी मैं कर देता हूँ फोर, सभी में मैं थ्री की जगह पे मैंने क्या किया फोर फोर अगर मैं कर देता हूँ और जैसे ही मैं इसको रन करता हूँ तो अभी आप देखेंगे कि ये मेरा जो लूप चला है टेन टाइम चला है। तो इस तरह से जो है आप इनका लूपिंग जो है जितना टाइम तक आप सेट करोगे उतने ही ओड एंड इवन नंबर इसके अंदर डिस्प्ले होंगे। तो अभी मैं यहाँ पे कर देता हूँ वापस, मैंने थ्री किया, इसको भी मैंने थ्री किया और इसको भी मैंने थ्री किया। अब इसमें मैं क्या करता हूँ कि कंटेंट मुझे क्लियर करना है। अब जैसे मान लीजिए ये तो मेरा ओड नंबर का था और ओड नंबर के अलावा अब मुझे क्या करना है, सॉरी ये इवन नंबर का था, अब मुझे जो है इसमें ओड नंबर के लिए भी एक बटन क्रिएट करना है। तो अभी आप देखेंगे जो मैंने चेंजेस किए हैं अभी, अब मैं जैसे इसे रन करता हूँ तो अभी भी आप देखेंगे कि यहाँ पे ये कंटेंट अभी मेरे जो है क्लियर नहीं हुए हैं। तो ये कंटेंट क्लियर करने के लिए आप क्या करोगे, जब मैं एक सेकंड बटन अभी जो है क्रिएट करता हूँ तो अभी मैं इस बटन का नेम भी चेंज करता हूँ। अब मैं इस पर जैसे राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं एडिट बटन करता हूँ और इसका नेम दे देता हूँ मैं even numbers, show even numbers. और इसकी थोड़ी सी मैं अगर साइज़ मुझे इंक्रीज़ करनी होती है तो मैं जैसे इंक्रीज़ कर देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, एक बटन मैं और क्रिएट करता हूँ। यहाँ पे इंसर्ट में गया, मैंने एक बटन और क्रिएट किया और इसमें भी मैं करता हूँ न्यू। अब इसमें मैं क्या करता हूँ, सेम जो मेरा ये ऊपर का जो डाटा है वो ही मैं यहाँ पे पूरा का पूरा कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। मैंने इसे किया कॉपी और मैंने यहाँ पे किया पेस्ट। अब इसमें मैं ये चेंज कर रहा हूँ कि यहाँ पे आप देखेंगे ऊपर जो इवन नंबर होता है, इवन नंबर वो होते हैं जो टू से मल्टीप्लाई हो जाते हैं, सॉरी मल्टीप्लाई नहीं, टू से जो डिवाइड होते हैं वो इवन नंबर होते हैं, और जो टू से डिवाइड नहीं होते हैं वो ओड नंबर होते हैं।
तो अभी यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ कि मुझे अभी इनकी जैसे थ्री नंबर पे आप देखेंगे कि थ्री नंबर पे मैंने अभी इवन नंबर सेलेक्ट किया हुआ है, तो यहाँ पे मैंने जो थ्री नंबर है उसको मैं कर देता हूँ फोर नंबर। यहाँ पे मैं वैल्यू कर देता हूँ फोर या इसको मैं कर देता हूँ फाइव नंबर। जितने भी मेरे कॉलम नंबर फाइव हैं उसमें जो है ओड नंबर मेरे यहाँ पे डिस्प्ले हों, तो यहाँ पे मैंने किया फाइव। और इवन नंबर को मैं कर देता हूँ ओड नंबर, Odd Numbers. और यहाँ पे आप देखेंगे जो बी मेरा जीरो था, अब यहाँ मैं कर देता हूँ वन। और अब जैसे ही मैं इसे रन करता हूँ तो अभी आप देखेंगे फाइव नंबर जो मेरा है, अभी फाइव नंबर है मैं देखता हूँ तो यहाँ पे ई नंबर जो है मेरा ये फाइव नंबर हुआ। और जैसे ही मैंने इसे किया रन, तो अभी आप देखेंगे यहाँ पे एक एरर है। वो एरर इसलिए है कि यहाँ पे आप देखेंगे कि मैंने जो फॉर लूप लगाया है इसका यहाँ पे मैंने नेक्स्ट, अभी मैंने जब कॉपी पेस्ट किया था तो ये नेक्स्ट को मैं कॉपी नहीं कर पाया, तो इसके लिए मैं इसे स्टॉप करता हूँ। और यहाँ आप देखेंगे फॉर लूप के लिए आपको नेक्स्ट जो स्टेप है वो देना होता है, और नेक्स्ट इसमें मैं कर देता हूँ ए। और अब मैं जैसे ही इसे रन करता हूँ तो ये देखिए जो मैंने यहाँ पे इसका रो एंड कॉलम, अभी देखेंगे आप यहाँ पे मेरा जो सेल की जो वैल्यू थी यहाँ पे ए ए के अंदर अभी देखेंगे टू है, तो टू नंबर से भी ये देखेंगे यहाँ पे वन थ्री फाइव सेवन। तो इस तरह से जो ये सीरीज़ अभी ये प्रिंट हो गई है। और अगर लूप में बढ़ा देता हूँ, अब ये टेन से अगर मैं इनको ट्वेंटी टाइम कर देता हूँ दोनों के अंदर, टेन से मैंने बढ़ा दिया, ट्वेंटी टाइम कर दिया। और अब जब मैं इसको रन करता हूँ, जैसे मैंने इसको रन किया तो ये देखिए ट्वेंटी टाइम तक जो है ये मेरा यहाँ पे ओड एंड इवन नंबर मेरे डिस्प्ले हो रहे हैं। अब मैं क्या करता हूँ, जो बटन है मेरा इसका मैं नेम चेंज कर देता हूँ। यहाँ मैंने किया एडिट और इसे भी नाम दे देता हूँ शो Odd Numbers, और इसे मैं हल्का सा थोड़ा सा यहाँ पे इंक्रीज साइज में चेंज कर देता हूँ दोनों बटन्स की।
और अब मैं वापस आ जाता हूँ अपने उसके अंदर विजुअल बेसिक एडिटर में। तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ पर अगर मैं किसी भी बटन पे जैसे क्लिक कर रहा हूँ, ये देखिए दोनों के अंदर जो है जो मैं क्लिक करने पर मूवमेंट जो मैंने कमांड इसमें फिक्स किए हैं वो रन हो रहे हैं। बट इसमें आपको ये चीज़ है कि फाइंड आउट नहीं कर पा रहे हो कि आपने जो कमांड इसके अंदर बटन में क्लिक किया तो वो वर्कआउट हुआ या नहीं हुआ। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, वापस मैं विजुअल बेसिक एडिटर में जाता हूँ। तो मुझे क्या करना है कि जब मैं शो इवन बटन पे क्लिक करूं, जैसे कि मैंने शो Even Numbers बटन पे मैंने क्लिक किया तो मेरे ओड नंबर हैं वो क्लियर हो जाएं, और जब मैं ओड नंबर पे क्लिक करूं तो मेरे इवन नंबर क्लियर हो जाएं। तो ये चीज़ कंटेंट क्लियर करने के लिए यहाँ पर मैं आ जाता हूं। अब जो अभी आप देखेंगे ये जो बटन है आपका, जैसे End Sub होता है, End Sub इसके आपको लूप से बाहर, जब आपका नेक्स्ट ये जो ए है इसके बाहर आपको ये कमांड टाइप करनी है, और वो कमांड आपको टाइप करनी है worksheet, W O R K S H double E T S, और वर्कशीट के अंदर आप जो टाइप करेंगे, अब आप देखेंगे जो सीट का आपका नेम है, जैसे भी आप देखेंगे सीट का नेम है यहाँ पे, वो नेम आपको यहाँ टाइप करना है सीट वन, और फिर आपको करना है ब्रैकेट को क्लोज, और यहाँ पे आपको करना है डॉट रेंज, और रेंज के अंदर आपको वो रेंज सेलेक्ट करनी है। अभी आप देखेंगे कि ये आपका जो है बटन है, बटन नंबर वन है आपका इवन नंबर। तो जब आप इवन नंबर पे क्लिक करेंगे तो आपको ओड नंबर की जो सीरीज़ है उस सीरीज़ की जो रेंज है उसको आपको क्लियर करना है। तो उसकी रेंज आप देखेंगे ई नंबर पे है आपका ई। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, जैसे कि आपने जो इन्वर्टेड कोमा के अंदर जो ई नंबर है आपका पूरे के पूरे इस कॉलम को ही आप सेलेक्ट कर लो और इसको आपने किया क्लोज। यहाँ से आप अपनी रेंज भी डिफाइन कर सकते हैं। आप जैसे यहाँ से वन से लेके अगर जो भी आपकी हंड्रेड है या ट्वेंटी, अभी आप देखेंगे यहाँ पे ई ट्वेंटी वन तक है, तो यहाँ पे मैं ई ट्वेंटी वन भी डिफाइन कर सकता हूँ। और उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है dot clear content, C L E A R C O N T E N T S, और आपको करना है एंटर की प्रेस। तो अभी देखिए जैसे ही मैंने एक कमांड यहाँ पे टाइप की है और जैसे ही मैं इसे करता हूँ रन, तो अभी क्या होगा कि आपने क्या किया कि जैसे ही आप इवन नंबर पे क्लिक करेंगे तो इवन नंबर तो डिस्प्ले हो जाएगा, बाकी की अब जैसे ही आप इस पे ओड नंबर पे क्लिक करेंगे, जैसे आपने क्लिक किया शो ओड नंबर, देखिए अभी यहाँ पे ओड नंबर डिस्प्ले हो रहा है, बट जैसे ही आप ये इस पे इवन नंबर पे क्लिक करेंगे तो आपके जो वो ओड नंबर है वो क्लियर हो जाएंगे। तो वापस मैं आ जाता हूँ यहाँ पे विजुअल बेसिक एडिटर में, और अब मैं ये चाहता हूँ कि अब अगर मैं ओड नंबर पे जैसे क्लिक करूँ तो इवन नंबर मेरा क्लियर हो जाए। तो इसके लिए भी सेम वही चीज़ है, इसी को मैं यहाँ से कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। मैंने किया और यहाँ पे मैं करता हूँ इसको पेस्ट। अब यहाँ मेरी जो रेंज है, अब देखेंगे आप सी मेरी रेंज है, तो यहाँ मैं कर देता हूँ सी, सी वन से लेके सी ट्वेंटी वन। और अब जैसे ही मैं इसे रन करता हूँ तो ये देखिए अभी मेरा जो पॉइंटर है सेकंड नंबर पे बटन पे था, और जैसे ही मैं इस पर फर्स्ट नंबर के इस पर क्लिक करता हूँ और रन करता हूँ तो ये देखिए, तो अभी अगर मैं यहाँ पे जैसे शो इवन नंबर पे क्लिक करता हूँ तो इवन नंबर मेरा यहाँ पे शो हो रहा है, और ओड नंबर पे क्लिक करूँगा तो इवन नंबर मेरा यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। और अब यदि जैसे ये जो सेकंड नंबर का आपका डी वाला कॉलम है, अगर आपको ये भी क्लियर करना है तो या तो आप इसे डायरेक्ट क्लियर कर दें, अगर ये भी कोडिंग के थ्रू आप, आप क्लियर करना चाहते हैं तो सेम वही चीज़ आप किसी भी बटन पे क्लिक करके, जैसे आप इसी में फर्स्ट नंबर पे अगर इसी को कॉपी पेस्ट करेंगे और रेंज आप दे देंगे इसकी डी नंबर, जैसे मैंने यहाँ पे किया डी, डी वन से लेके ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे अगर जैसे आप पूरे रेंज अगर ना देते, डी अगर आपने पूरा सेलेक्ट किया डी से लेके डी, डी कोलन डी, और जैसे आप यहाँ पे रन करेंगे इसको तो ये देखिए अब वापस मैं अगर आप यहाँ पे क्लिक करता हूँ जैसे शो इवन नंबर और शो ओड नंबर, तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये देखिए show odd number even number. और वापस मैं आ जाता हूँ अपने विजुअल बेसिक एडिटर में। तो दोस्तों ये चीज़ थी कि आप किस तरह से अपना जो है एक्सेल के अंदर ओड एंड इवन नंबर एक विजुअल बेसिक प्रोग्रामिंग के थ्रू या एक मैक्रो आप असाइन करते हैं तो उसके थ्रू आप ओड एंड इवन नंबर की जो एक सीरीज़ होती है उस सीरीज़ को आप इसके अंदर प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।